वेलकम के साथ आज की स्टूडियो में हम दिखाने वाले हुंड़ाई की अब कमिन कॉंसेप्ट कार E4U के बारे में जा फ्रेंड्स दोस्तो इस घनी आबादी वाले सहर में पोलिशन भी अब बल चुका है जिसमें कुछ लोग एलक्रिक स्कूड़ का यूज करते हैं तो कुछ लोग चल के ही जाते हैं और साथ साथ में ट्राफिक की समस्य भी ज्यादा रहती है इन सभी चीजों का ध्यान में रखते हुए हुंड़ाई ने की AC मोबिलिटी बनाई है जो एलक्रिक पर चलती है दोस्तो दुनिया में हर दिन नई नई टेक्नलोजी आती रहती है जातक कॉंसेप्ट परस्नल मोबिलिटी वीकल की बात करें तो हुंड़ाई भी कहां फीचर रने वाली है हुंड़ाई की E4U को लेटेस्ट क्रियेशन को सबसे दिल्चस्प में गिना जा सकता है दोस्तो हुंड़ाई की E4U परस्नल मोबिलिटी को 2013 के शियोल मोटर शो में दक्सील कोरिया वहार निर्माता कमनी दुआरा दिखाया गया था दोस्तो हुंड़ाई की ये मोबिलिटी अंडे की तरह दिखती है जो काफी अलग है इस मोबिलिटी में आपको कमनी की हेलमेट के अलावा दूसरे हेलमेट का यूज नहीं कर सकते हैं जिसका कमनी ने नाम दिया है रेन कवर हेलमेट और इसमें 123 मीटर के हाइट दी गई है जैसा की बात करें तो इस मोबिलिटी में लेफ्ट में एक दोल्स देंगा है जो दिखने में बहुत छोटा है पर आगे के साइट जो LED हेट्लेब दे गए है जो कास टून टोई की तरह दिखते हैं और आगे बीच में उंड़े का लोगो भी दिया गया है जिस मोबिलिटो को खास बनाता है दोस्ते इस कार के खास बात यह कि यह आपके शरीर के हिसाब से दोलेगी जैसा कि आप अपने शरीर को थोला जुकाओगे या लेफ्ट या राइट मोलोगे तो यह मोबिलिटी भी आ 80 किलोगरम वह इतनी है मोबिलिटी 30 किलोगरम पटी घंटे की टोप से दोल सकती है और इस मोबिलिटी को आप सिर्फ रोड पर ही चला सकते हो ना कि डेमेज रोड पर दोस्तों इस मोबिलिटी के जो टायर है और चारो दिशा में घुम सकते है दोस्ते मोबिलिटी ड्राइ एरपोर्ट जैसे सटिक जगा उपर गूम फिर सकते हो और इस मोबिलिटी का आनन्द ले सकते हो दूसरों उंडाई इस मोबिलिटी को इंडिया में लाए गिया नहीं इसका कमणी ने कोई खुलासा नहीं किया है लकिन हम यह कह सकते हैं कि पर इका कॉंसेप्ट है तो यह सब्सक्राइब नहीं के तो प्लीज सब्सक्राइब के लिजिए टेक केर बाई